भारत माता की भारत माता की महरवाली शार्दा देवी की महरवाली शार्दा देवी की विंद के अपना सबय जनेन का हमार राम राम जिस धर्टी पर मा शार्दा का आर्शिरवाद बरस्ता है जिस खेत्र में राजकुमार राम आए और मर्यादा पुर्दोतम भगवान राम बन गए रुशियों तपस्वियों की पावन स्थली सतना को मेरा शतशत नमन और ये सतना की ही ताकत है ये सतना का ही सामर्द है कि बंदुक की नाली से संगीत के सूर निकलते हैं कि विश्वजप संकटों के घेरे में हैं चारों तरब बंबंबंदुक की आवाजे सुनाई दे रही हैं मानवता के लिए भारत जैसे दोवेश आज दुनिया में अपने विचार का प्रभावपदा करने का प्यास कर रहे हैं ऐसे समय सत्वना की धर्ती से एक ऐसी जोती निकलती है जो बंदुक की नाली से संगीत के सूर निकालती है युद्ध की मानसिकता वाले मानव समुदाय को सतना की ध्यरी धर्ती का यह भावती ससक्त संदेश है मैं सभी साथियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं सभी कलाकारों को शुब कावनाय देता हूं मुझे ख्षमा करना आप लोग तो भाशन सुनने आये होंगे लेकिन आपको मैंने संगीत संगीत वही रोल लगा दिया मेरे ली भी अच्छा रहा इस दोड़ धूप में कुछ पल ऐसे पवित्र बातावरण में बठाने का अउसर मिला अभी कुछ दिनों पहले ही मुझे चित्रकूट में एक संग समागम में जाने का स्वभागी मिला था आज यहां सतना में जनता जनारदन के दर्शन हो रहे हैं यह मेरे लिए दोहरे सो भागे की बात है मेरे परिवार जनों यह संतों और देश की जनता का अशिरवाद है कि आज भारत का गवरो विश्व में नई बुलंदी पर पहुंचा है आज पूरे विश्व में भारत का डंका बज रहा है यह आपके एक वोट ने ऐसा कमाल किया है कि देश के दुश्मनों के होसले पस्त है इस बार भी MP ये चुनाओं में आपका हर वोट त्री शक्ती की ताकत से भरा हुआ है त्रीवीद शक्ती का सामर्त है आपके वोट में है आपका एक वोट यहाँ फिर से भाजपा की सरकार बनाने जा रहा है आपका वही वोट दिल्ली में मोदी को मजबूत करेगा और आपका वही वोट ब्रस्टाचारी कॉंग्रेस को MP की सरकार से सो कुछ दुर्ट ले जाएगा यानि एक वोट तीन कमाल साथियों मैंने अपने राजनिती जीवन में बहुत से चुनाव देखे हैं और बर्सों तक तो मैं चुनाव लडाता रहा मैं कभी लड़ा नहीं लेकिन बाद में लड़नेक भी नौब बता गई लेकिन इस बार मतप्रदेश का चुनाव बड़ा ही दिल्चस्प है और मैं देख रहा हूं इस बार मतप्रदेश का भाईविश मेरी माताय बहने ताय करने वादी है मतजान में अभी इतने दिन बचे हैं लेकिन उससे पहले ही कॉंग्रेस का जूट का गुबारा पंक्चर हो गया फूट गया है कॉंग्रेस के जूट के गुबारे की हवा निकल गई है और आपने देखा है ना जब गुबारे की हवा तेजी से निकलती है तो वो कैसे लड़ खडाता है सोर मचाता हुआ इदर उदर जाता है वैसे ही हारते हुए कॉंग्रेस के नेता इधर उधर भागते हुए अब सिर्फ शोर ही शोर मचा रहे हैं कॉंग्रेस के पास MPK विकास का कोई रोड मैप नहीं और इसलिए कॉंग्रेस के ठके हारे चहरों में यहां के युवाओं को कोई भविश्य नहीं दिखता है इसलिए MP को भाजपापर भरोसा है MP को मोदी की गारंटी पर भरोसा है और यह भरोसा इसलिए है कि हर देश्वासी जानता है कि मोदी की गारंटी यानि हर गारंटी पूरी होने की गारंटी मेरे परिवार जनों आज कल मैं जहां भी जाता हूँ वहां अयोध्या में बन रहे प्रभुराम के भव्य मंदिर की चर्चा चलती है पूरे देश में खुशी की लहर है सवभाग्य से भरे इस पावन कालखन में मेरे मन में एक बात बार बार आती है मैं खर्च्वायम सोथता रहता हूँ और जो बड़ों से सुना हुआ है वो बात हर पल मेरे कान में गुंती रहती है मेरे मन को अंदोलित करती रहती है और मुझे तेज गती से दोड़ने की प्रेना देती है और बार बार मैं उसका स्मरन करता हूँ जहां कहा गया है राम काज किने बिनू मोही कहा विश्राम अब रुकना नहीं है ठकना नहीं है और विश्राम का तो सवार पैदा ही नहीं होता यहां की भाजपा सरकार को दस साल तक केंद्र की कॉंग्रेस सरकार ने हर काम में रोडे अटकाए काम करने नहीं दिया रुकावटे परदा की अभी 2014 में ही तो मत्रप्रदेश को डबल इंजीन की डबल ताकात मिली है MP को जिस अंधेरे कुए में कॉंग्रेस ने दकेल दिया था उस अंधेरे कुए से भाजपा MP को बहार निकाल पाई है अब तेज विकास का समय आया है सबके विकास का समय आया है दलीत पीडीत शोशीत बंचीत पिछडे आदिवासी गरीब नवजवान किसान हर किसी को अब उसका हक मिलेगा मेरे परिवार जनों गरीब की बहुत बड़ी चिन्ता होती है कि उसके पास अपना पक्का घर कब होगा होती एक नहीं होता है जिन्दगी के में जिसके पास कोई अता पता नहीं है उसको एक पता चाहिए उसे अपना एक घर चाहिए वो अपने पक्के घर के लिए पाई पाई जोड़ने की कोशिश करता था पैसे बचाने की कोशिश करता था लेकिन कॉंग्रेस के राज में चारों तरफ ऐसा ब्रस्टा चार था कि गरीब के पक्के घर का सपना चकना चूर हो जाता था भाजपा सरकार ने देश के गरीब के इस सपने को पुरा करने के लिए दिन रात एक कर दिया है बीते दस बरसों में चार करोड़ से अधीक गरीब परिवारों को हमने पक्का घर दिया है मैं ज़र आप से पूछना चाहता हूं मैंने क्या कहा कितने गरीब परिवारों को पक्के घर दिये हैं कितने कितने यह चार करोड़ बहुत बड़ा आंकड़ा होता है दुनिया के लोग जब मेरे से सुनते हैं तो अच्रज हो जाता है चार करोड़ गर कई देशों की ते इतनी आबादी नहीं होती हैं इतने हमने गर बना दिये हैं और साथियों हम तो भक्ती में डुबे वह लोग है और इसलिए जब भव्य राम मंदिर बनाते हैं तो वो भी उसी भक्ती से और चार करोड़ गरीब के घर बनाते हैं वो भी उसी भक्ती से बनाते हैं हम लोग तंत्र का भव्य मंदिर नया संसद्ध भवन बनाते हैं तो हम तीस हजार पंचायतों के भवन भी उसी संवेदान की संसद्धा के साथ बनाते हैं और मुझे खुशी है कि भाजपा की डबल इंजिन सरकार होने के कारण MP उन राज्यों में से एक हैं जहां गरीबों के लिए लाखों घर बनाए गए यहां सतना में भी हजारों गरीब परिवारों को पक्का आवास मिला है एक लाख बत्तीस हजार देखिए हमारा गनेश जी कह रहा है और गनेश जी के मूँ से जो निकलता था ना उसका बड़ा सामर्थ होता है और जिनको अभी अपना घर नहीं मिला है मैं आपको गारंटी देने आया हूं जिनको अभी गर नहीं मिला है यह मोदी की गारंटी है उनका घर भी बनेगा उनको भी घर मिलेगा आप साब लोग निश्चिंद रहिएगा मोदी ने आपके पक्के घर के लिए पहले ही पैसे का इंतजाम करके रखा है जैसे ही तीन दिसम्मर को यहां भाजपा सरकार लोटेगी पीएम आवास योधना का काम और तेज कर दिया जाएगा हर गरीब परिवार को पक्का घर मिलेगा यह मोदी की गारंटी है गर मतलब सिर्फ चार दिवारी नहीं जब मोदी घर देता है न तो सारे सपनों को पूरा करने का आशियाना भी देता है सिर्फ चार दिवारे नहीं बल्कि उसमें बिजली भी है गैस कनेक्षन भी है टॉयलेट भी है नल भी और नल में जल भी है साथ्यों पक्के घर के साथ साथ मुप्त राशन का भी पक्का इंतजाम यह भी मोदी की गारंटी है कोई घर ऐसा नहीं होगा जहां कभी चूला भूजेगा कोरोना काल में मुप्त राशन देनी वाली योजना हमने शुरू की थी अब मोदी ने निश्चे किया है आपको मालूम है कितना बड़ा संकर था मौत मंडरा रहा था हर लोगों को लगता था कहीं गर में कोरोना गुज गया तो गए काम से बाहर निकलना मुझ्खिल था और तब मोदी ने ताय किया था मैं इस देश के किसी को भूखा नहीं रहने दूंगा गरीब क्या घर का चूला बुजने नहीं दूंगा कोई मेरे बेटे बेटी रात को भूखे सोन जाएं यह रात भर मात तडपती न रहे यह मोदी ने पक्का किया था और इसलिए मुप्त राशन देना शुरू किया था और यह मुप्त राशन की योजना यह डिसंबर महने में एक महने के बाद पूरी हो रही है तो लोगों ने मुझे सुझाव दिया कि मोदी जी इस पर कुछ सोच रहा चाहिए डिसंबर में इसको पूरा नहीं होने जना चाहिए गरीबों के कल्यान का काम है आगे बढ़ाना चाहिए और मेरे लिए तो जनता जनादन का आदर्श यही तो इश्वर का आदेश होता है और इसलिए मैंने संकल्प कर लिया है मैंने पक्का मन बना लिया है कि डिसंबर के बाद भी आधी गरीबों के ओ मुप्त राशन की योजना पांत साल के लिए चलाओंगा है पांत साल के लिए उसको बढ़ा दिया जाएगा कि इससे सतना जिले के लगभग दो लाग परिवारों की राशन की चिंता कम हो जाएगी कि आज ऐसे लाखों परिवार चार लाख देखिए घणे जी पक्का रखते हैं सब में हिसाब किताब आज ऐसे लाखों परिवार करोणों लोग मोदी को आशिरवाद दे रहे हैं लेकिन गरीब के लियान की इस फैसले का कारण मोदी नहीं बलकि आप ही लोग है आपने ही तो गरीब के बेटों को दिल्ली बेजा है अब गरीब का बेटा गरीब के लिए तो काम करेगा आपके लिए ही तो काम करेगा आप ही तो मेरा परिवार है मेरे देश वास्यों यह मोदी है जिसने चार करोड घर बनाए यह मोदी है यह मोदी है जिसने चार करोड घर बनाए लेकिन खुद के लिए घर नहीं बनाया अब कि मेरे परिवार जनों गरीबों का गर हो मुप्त राशन हो मुप्त इलाज हो आज इन पर भाजपा सरकार लाखों करोड रुपे खर्च कर रही है यानि देश का पैसा गरीबों के काम आ रहा है लेकिन जब कॉंग्रेस के सरकार थी तब ये पैसा कहां जाता था तब देश का लाखों करोड रुप्या तूजी गोटाले में जाता था कोईला गोटाले में जाता था कॉमन विल्द गोटाले में जाता था हेलिकॉप्टर गोटाले में जाता था और मोदी ने ये सारे गोठाले बंद कर दिये कॉंग्रेस के करप सनकाल में जो बिचे उलियों की मोज थी उसको भी मोदी ने ताला लगा दिया भाजपास सरकार ने सरकार योजनाओं का पैसा गरीबों के बैंक खातों में सीधे ट्रांसपर करना शुरू किया आप कलपना कर सकते हैं दस साल में भाजपासरकार ने 33 लाग करोर रुप्य सीधे गरीबों के बैंक खातों में भेजे हैं और इसमें से एक रुप्या भी इधर का उदर नहीं हो पाया साथ यों कॉंग्रेस किस तरह गरीबों का हग चिनती है उसका जीता जाता प्रमाने फर्जी लाभार्थी गोटाला जितनी मद्यप्रदेश की आबादी है जितनी 36 गड़ की आबादी है दोनों को मिला दे उतने ही फर्जी लाभार्थी कॉंग्रेस ने देश भर में कांगजों में पैदा कर दिये दिसका जन्म नहीं हुआ गुलाभार्थी बन जाता था यानि करीब करीब दस करोर फर्जी नाम ऐसे थे जिनका असल में जन्म भी नहीं हुआ था लेकिन कॉंग्रेस सरकार उनके नाम पर तीजोरी से पैसे निकालती थी और पैसे गायब हो जाते थे लोग कॉंग्रेस के चेले चपाटाओं के जेब में चले जाते थे उनके दलानों के हवाले कर दिया जाता था भाई यो बहनों इसलिए जब गरीब के राशन के दुकान पर जाता था तो गरीब को पता चलता था उसका रासन तो और ले गया जब किसी जरुरुत बच्चे को स्कॉलर्शिप चाहिए होती थी तो वो हग भी कोई और चिल लेता था गैस सिलिनर की सबसीड़ी सरकार बेचती थी लेकिन वो सीधी कॉंग्रेसी चेले चपाटों की तीजोरी बें जमा हो जाती थी लूट का खेल ऐसे ही चल रहा था लेकिन कॉंग्रेस का दुर भागिया कॉंग्रेस का दुर भागिया आपने एक चोकिदार को बिठा दिया चौद्या में बोधी आ गया और मैंने कॉंग्रेस के फर्जी लाबार्दी गोटाले पर ब्रेक लगा दी इस जो दस करोर फर्जी लाबार्दी कॉंग्रेस ने कागजों में पैदा कर रखे थे हमने उन्हें भी बाहर निकाल दिया आज इस बैज़र से गरीबों के पौने तीन लाग करोड रुपिय याद करो पौने तीन लाग करोड रुपिय कितने हैं पौने तीन लाग करोड कितने हैं जड़ा बोलिया आपके पैसे मैंने बचाए हैं कितने हैं पौने तीन लाग करोड जो सरकारी तीजोरी से चेले चपाटों के कॉंग्रेस के दलालों की तीजोरी में जाने थे उसको मोदी ने बचा करके आपके हवाले कर दिया है ये काम किया है जी अब आप सोचिए जब कॉंग्रेस को उसके चेले चपाटों को उसके दलालों को इतना बड़ा नुक्षान हो गया प्रस्टाचार की काली कमाई को मोदी ने रोक दिया तो मोदी का क्या करेंगे क्या करेंगे गाली देंगे के नहीं देंगे गाली देंगे के नहीं देंगे नहीं देंगे यह जो गाली है पड़ रही है ना उसका कारण वही है मोदी ने सारी दुकाने बंद पर करके रखी है और मोदी को कौन लाया का वाकिन लाया मोदी को मोदी में हिम्मत कहा से आई इस देश की जनता है जो मोदी को लाई है और देश की जनता के असिरवाद हैं जिससे मुझे ताकप पाई है इसलिए कॉंग्रेस अपने सारी दुश्मनी मोदी के साथ ही देश की जनता से भी निकाल रही है वो सिर्म मुझे नहीं आपको भी परिशान करने में लगे हुए है मेरे परिवार जनों बंत पुदेश के मेरे पैरे भाई और भेनों आपको बरियेक सीखियात जरूर रखनी है कभी मत बुलिए कॉंग्रेस आई तबाही लाई जहां जहां कॉंग्रेस आई वहां वहां तब की मदर यह बंद कर देंगे कॉंग्रेस आई तो मुफ्त राशन मिलना बंद हो जाएगा कॉंग्रेस आई तो मुफ्त इलाज मिलना बंद हो जाएगा कॉंग्रेस आई तो किसान सम्मान निजी के पैसे मिलने बंद हो जाएंगे यहां जो सिवराज जी की सरकार ने लाली ब पूल पर डाल कर कॉंग्रेस के घोटाले बाज़ों को रोकना है आप मेरी एक बार और आखिर रियाद रखिएगा यहां MP में कॉंग्रेस तें आपके सामने दो ऐसे नेता खड़े किये हैं जो कई वर्दसकों से मद्ध्वदेश कॉंग्रेस को चलाते हैं अब आज क्या काम कर रहे हैं दोनों कपड़ा फाड़ नेता बन गए हैं यही नेता MP को दसों तक अबाव में रखने वाले MP को बंचित रखने के लिए जिम्मेदार है यह आपके बहतर भविश्च का भरोसा कभी नहीं दे सकते हैं इनका तो अभी बस एक ही एजंडा है तीस तीन दिसंबर को भाज़ पाते हारने के बाद मद्यप्रदेश कॉंग्रेश पर किसका बेटा कभ्या करेगा कि उनकी लड़ाई यह है अपने बेटों को सेट करने में वो पूरे मद्यप्रदेश को अपसेट करने में लगे हुए हैं जिनको सिर्व अपने बेटों के ही चिंता है वो एंपी के गरीब बंचीत मद्यमबर के बेटे बेटियों के चिंता ही नहीं कर सकते हैं मेरे परिवार जरो सतना सहीत पुरे बिंदेक छेत्र के विकात्व में हमें मिलकर तेजब करना है बाजबा सरकार इस छेत्र के परेटर उड़्योग को नया विस्तार देने चाहली है केंद्र की बाजबा सरकार रामायट सर्केट के बहुत बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रही है लोगों के लिए अच्छी कनेक्टिविटी और परियाप्त बिजली के जरूरत है आज भाजबा डबल इंजिन सरकार की इस पर बहुत जोर दे रही है जबलपूर कट्णी सपना सिंग्रोली इन्वेस्टमेंट कोरिडोर और एलिवेटेड कोरिडोर के इस खेत्र में निव लिए और लगूद्यों के लिए भाजबा सरकार ने सेकड़ो करोड रूपय की मदद दी है वाजबा सरकार ने एंपी में लगबग डाइस सो उद्यों की खेत्रा और पता से अधिक MSM क्लस्टर भी शुकृति की है तीन दिसंबर को भाजबा की जीत के बाद इन सभी पर का और तेज हो जाएगा है मोधी की गारंडी है कि मेरे परिवार, ऐनक चुनाम में मी मेरी जो पहली बार म उटेनले वाले नवजवान है जो पहली बार वोट देनले वाले बैटे बैटी है जो फर्स टाइम ऊड़तर है मेरे युवास भी है मैं कहता हूँ इस बार आप कीजिए पूरे देश के आशिरवाद आपके साथ है भाजपा अब MP को सम्रुद्धि के सिखर की तरब ले जाना चाहती है यह सिर्फ अपना विदायक चुनने का चुनाव नहीं है यह आपका भविष्य चुनने का चुनाव है अपना और अपने बच्छों का भविष्य बनाने के लिए आपको कमल का फूल चुनना है मैं आज अपने भाजपा के कारकरता उसे भी एक बात कहूंगा जो भाजपा कारकरता इसरेली में है जो भाजपा कारकरता मद्दपदेश के कौने कौने में अपना खुन पसिना एक कर रहे हैं मेरे लिए सारे कारकरता चाहे म मैं उनको मिल पाऊ या ना बिल पाऊ हूँ अखबार में उनकी तश्वीर चपे या ना चपे टीवी पे कभी वो नजर आये नाये ऐसे लाखों कायर करता चार-चार पीडी से जुटे हुए परिवार ये मेरे लिए बंदनी ये लोग है मेरा एक-एक कायर करता मेरे लिए स्रद्धा का केंद्र है जब उनको मैं परिश्रम करते हुए देखता हूँ जी जान से जुटे हुए लेखता हूँ और सिर्फ एक इरादा होता है भारत माता की जै उससे अधिक जिसे कुछ नहीं चाहिए ऐसे लाखों कायर करता हूँ को न माज़पा कायर करता हूँ की मेहनत है कि आज एंपी के कॉंग्रेस के हालत खराब है हर बूत पर कमल खिले इस अंकल्प के साथ हमें एक जुड़ होकर आगे बढ़ना है आप गर गर जाएंगे इतनी बड़ी सभा के बाद यह तो नहीं करोगे ना हर बूत में जाओगे कमल खिलाओगे कॉंग्रेस को साफ कर दोगे बीजेपी को सांधार जिता होगे पक्का गारंटी देखे इस चुनाव में आप ही की गारंटी है भाजपों को जिताने की गारंटी अच्छा मेरा एक काम करोगे यह चुनावाला काम नहीं है मेरा व्यक्तिकित काम है करोगे आवाज खंडी हो गई आप लोगों की ऐसा प्यार क्या आपका यह मेरा नीजी काम है करोगे सब करोगे पक्का करोगे देखिये आप गर-गर जाईए गाउं गाउं गर-गर जाईए और जाकर के बताना कि मोदी जी सतना आये थे आप सबको उन्होंने प्रणाम भिजा है राम राम कहा है मेरा राम राम पहुचा दोगे मेरा प्रणाम पहुचा दोगे आप उनको जब मेरा प्रणाम पहुचा होगे न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और जब हर परिवार से मुझे आशिरवाद मिलेगा तो मेरी उर्जान एक गुना बढ़ जाएगी और देश के लिए काम करने के लिए मुझे एक नई शक्ति मिलेगी मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता के बहुत बहुत धन्वाद